Hello students, good morning. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 3.2। पिछले क्लास में हम लोग अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स में मल्टीप्लिकेशन यानी गुणनफल पढ़ लिए थे और उसमें <clears throat> पॉजिटिव इंटीग्रल पावर भी देख लिए थे मैट्रिक्स का, जैसे A square, A cube, A to power four, इस सब मान निकालने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 3.2, एक्सरसाइज नंबर 3.2, एनसीईआरटी। एनसीईआरटी का हम लोग क्वेश्चन करते हैं आज। <clears throat> एनसीईआरटी, तो एनसीईआरटी 3.1 हो गया था, 3.2 हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए 3.2 का फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। 3.2 का फर्स्ट क्वेश्चन है A equal to, let A equal to, यानी ए इक्वल टू दिया है 2 4 3 2, B equal to 1 3 minus two five, C equal to minus two five three four, इस तरह से दिया हुआ है। तीन यहाँ पे मैट्रिक्स, तीन आव्यूह दिए हुए हैं ए बी और सी। तो इस पे जो है आगे आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, एडिशन करने के लिए, सब्सट्रैक्शन करने के लिए, मल्टीप्लाई डिवाइड मल्टीप्लाई वगैरह का ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे। तो आपके पास थ्री मैट्रिक्स है ए बी एंड सी, ठीक है। तो इस पे क्वेश्चंस आगे दिया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन इस पे दिया हुआ है कि ए प्लस बी क्या फाइंड करना है। फर्स्ट क्वेश्चन अराइज हो रहा है ए प्लस बी। आपको ऊपर में बताया था कि ए बी सी का आपको वैल्यू दिया हुआ है, तीन मैट्रिक्स आपको ए बी सी दिए हुए हैं, ठीक है। तो इनकी सहायता से हमको दिए हुए क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना है। तो पहला क्वेश्चन है A plus B plus C, हमको क्या निकालना है, सॉरी ए प्लस बी निकालना है। ये first question A plus B. तो ए प्लस बी का मतलब क्या करेंगे कि ए मैट्रिक्स का एलिमेंट लिखेंगे, बी मैट्रिक्स का एलिमेंट लिखेंगे, दोनों को ऐड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ए प्लस बी निकालना था, ए मैट्रिक्स का एलिमेंट कौन है, टू फोर, जैसे कि ऊपर में आपको दिखाया यहाँ पे ए मैट्रिक्स यहाँ पे दिख रहा है, बी मैट्रिक्स सी मैट्रिक्स तीनों है। आप अपने कॉपी में नोट कर लेंगे और हम नीचे में आपको बनाते चलेंगे एक ही बार, ठीक है। तो ए बी और सी देखिए तीनों मैट्रिक्स दिया हुआ था वहाँ पे। तो ए प्लस बी अगर निकालना है तो हम क्या करेंगे, ए मैट्रिक्स लिखेंगे फिर बी मैट्रिक्स लिखेंगे, दोनों को ऐड करेंगे। तो ए का एलिमेंट है, देखिए ए का एलिमेंट है two four three two, plus plus है तो प्लस दे दिए, बी का एलिमेंट है one three minus two five, तो ये हो गया। अब दोनों को ऐड कीजिएगा तो ऐड कैसे करते हैं, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को, तो टू और वन, टू प्लस वन हो जाएगा, फोर प्लस थ्री हो जाएगा। यहाँ पे देखिए two plus one, four plus three, three mine minus तो माइनस टू हो जाएगा ये। उसके बाद two five, two five add हो गया, तो टू और वन, टू वन कितना होगा, थ्री।
फोर और थ्री कितना होगा सेवन, थ्री में से टू माइनस होगा वन और टू और फाइव कितना होगा सेवन। इस तरह से ए प्लस बी हो गया। अब ए प्लस बी के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है A minus B. A minus B का मतलब कि ए मैट्रिक्स में से हमको बी मैट्रिक्स को क्या करना है, माइनस करना है। <clears throat> ए मैट्रिक्स में से बी मैट्रिक्स को क्या करना है, माइनस करना है। तो ए का, ए मैट्रिक्स का एलिमेंट लिख लिए यहाँ पे, बी मैट्रिक्स यहाँ पे लिख लिए, दोनों के बीच में माइनस साइन हो गया। अब देखिए जैसे ही माइनस करेंगे तो टू में से एक को घटा देंगे। बताए थे पीछे आपको कॉन्सेप्ट में थे, घटाने के लिए संगत अवयव करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को माइनस करते हैं। दो में से एक घट गया, चार में से तीन घट गया, four minus three, three minus two तो माइनस माइनस टू हो गया यहाँ पे। देखिए थ्री माइनस अब पहले से माइनस टू है, उसके बाद टू में से फाइव हो जाएगा, टू माइनस फाइव। इसको जैसे ही आप सॉल्व कीजिएगा तो टू में से वन घटेगा वन, फोर में से थ्री घटेगा one, three minus minus two तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री टू फाइव हो जाएगा, two minus five minus three. इस तरह से आपका ए माइनस बी हो गया। अब देखिए इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है three A minus C. Three A minus C का मतलब कि ए मैट्रिक्स में आपको थ्री का मल्टीप्लाई कर लेना है और फिर उसमें से सी मैट्रिक्स को माइनस कर देना है। तो देखिए इसको लिखेंगे कैसे, इसको लिखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले थ्री, देखिए ए में मल्टीप्लाई किसका है, थ्री का, तो थ्री हो गया यहाँ पे, और ए मैट्रिक्स के जगह पे यहाँ पे लिख लिए, सॉरी ए मैट्रिक्स के जगह पे यहाँ पे लिख लिए, फिर माइनस सी के जगह पे इसको लिख लिए। अब सबसे पहले क्या करेंगे कि थ्री का मल्टीप्लाई ए मैट्रिक्स में करेंगे तो थ्री टू या कितना हो जाएगा, देखिए थ्री इंटू टू हो जाएगा, थ्री इंटू फोर ये हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री ये हो जाएगा, थ्री का फिर टू में करेंगे तो थ्री इंटू टू, फिर माइनस इसको जस्ट ऐसे ही उतार देंगे, minus two five three four. अब यहाँ से क्या करेंगे हम लोग, देखिए थ्री टू या कितना हो जाएगा सिक्स, और ये होगा फोर थ्री या ट्वेल्व, और थ्री थ्री या नाइन, थ्री टू या सिक्स, माइनस कितना हो जाएगा minus two five three four. आगे जैसे बढ़ेंगे इसमें हम लोग <clears throat> तो देखिए अब इसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे। माइनस करने के लिए, माइनस करने सिक्स में से देखिए माइनस टू होगा तो माइनस और माइनस, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो सिक्स प्लस टू, ट्वेल्व में से फाइव माइनस होगा, twelve minus five, nine minus three, nine minus three हो गया, six minus four, six minus four. अब सॉल्व कीजिए, सिक्स टू एट हो जाएगा, ट्वेल्व में से फाइव घटेगा कितना होगा सेवन हो जाएगा, नाइन में से थ्री जाएगा सिक्स, और सिक्स में से फोर जाएगा टू। इस तरह से सॉल्व हो गया। <clears throat> अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हम लोग देखिए फोर क्वेश्चन क्या था इसमें, question number four, question number four है ए बी और बी और फाइव में है बी ए निकालने के लिए। ए बी का मतलब होगा कि ए का मल्टीप्लाई बी में करना है और बी ए का मतलब बी का मल्टीप्लाई ए में करना है। तो आपको मल्टीप्लिकेशन पढ़ाए थे, मल्टीप्लिकेशन जो है कब डिफाइंड होता है दो मैट्रिक्स का। अगर मान लीजिए कि ए और बी दो मैट्रिक्स है तो इसका मल्टीप्लिकेशन, इसका गुणनफल कब परिभाषित होगा, जब ए का कॉलम ए का कॉलम बी के रो के इक्वल होगा। तो सबसे पहले जिस मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करना होगा पहले चेक कर लेंगे, ये कॉलम हो गया और ये रो हो गया, ठीक है। तो ये कॉलम और ये रो, तो ए बी निकालना है तो पहले ए का कॉलम देखेंगे कि बी के रो के बराबर है कि नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Next A B, A B matrix आपको ऊपर में लिखा हुआ है, ये ध्यान देंगे, ये हमेशा अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको ए बी निकालना है, मतलब ए का मल्टीप्लाई बी में। तो देखिए ए मैट्रिक्स में था दो कॉलम था और बी मैट्रिक्स में भी जो है <clears throat> दो ही कॉलम है। इसका मतलब कि उसमें दोनों का जो है, सॉरी ए मैट्रिक्स में दो कॉलम है और बी मैट्रिक्स में जो है दो रो था। इसका मतलब कि इसका जो कॉलम है रो के बराबर था, इसलिए ए बी जो है डिफाइंड होगा, ठीक है। अगर ए बी डिफाइंड होगा तो उस केस में इसका हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करने के लिए देखिए नीचे में यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, ए का मल्टीप्लाई किस में करना है, बी में। तो ए बी देखिए, तो ए के जगह पे क्या लिखेंगे, टू फोर थ्री टू, उसके बाद बी के जगह पे है one three minus two five. जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो बारी बारी से मल्टीप्लाई करते चलेंगे। बताए थे आपको कि जब भी ए का मल्टीप्लाई बी में करना होगा तो ए के प्रत्येक रो का बी के करस्पॉन्डिंग कॉलम में, फिर सुनिए, ए के प्रत्येक रो का बी के करस्पॉन्डिंग कॉलम के एलिमेंट में मल्टीप्लाई करके ऐड करते चलेंगे। तो ए बी जैसे निकालेंगे यहाँ से, तो ए के रो का बी के करस्पॉन्डिंग कॉलम में मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए ये हो गया इसका फर्स्ट रो, सेकेंड रो, ये फर्स्ट कॉलम सेकेंड कॉलम। तो यहाँ पे पहले टू का होगा किसमें, वन में, तो टू का वन में होगा तो कितना होगा, two, two into one two हो गया। यहाँ देखिए फोर माइनस टू, फोर में माइनस टू का मल्टीप्लाई हो गया। उसके बाद देखिए फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम में हो गया, ठीक है। उसके बाद इसी फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम में करेंगे तो टू का करेंगे थ्री में, यहाँ टू इंटू थ्री। उसके बाद फोर का करेंगे फाइव में, तो फोर इंटू फाइव बीच में प्लस हो गया। तो फर्स्ट रो का दोनों कॉलम में बारी बारी से हो गया, ठीक है। अब सेकेंड रो का बारी बारी से कॉलम में करेंगे तो सेकेंड रो में क्या है, थ्री टू, तो थ्री का करेंगे पहले किसमें, थ्री का करेंगे वन में, तो थ्री इंटू वन, फिर प्लस टू का करेंगे माइनस टू में, तो टू इंटू माइनस टू, फिर नेक्स्ट आ गया तो थ्री का करेंगे अब थ्री में, तो कितना होगा थ्री इंटू थ्री, टू का करेंगे फाइव में, तो टू इंटू फाइव। अब इसको क्या कर देंगे हम लोग, सॉल्व कर देंगे, ठीक है। जैसे ही सॉल्व करेंगे तो टू वन या टू हो गया, टू माइनस एट हो गया, थ्री टू या सिक्स, सिक्स और प्लस कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ये थ्री वन या थ्री माइनस कितना, two minus two into minus two minus four हो गया, थ्री थ्री या नाइन और प्लस का कितना टेन। अब इसको जैसे ही हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या मिलेगा, इसको जैसे ही हम लोग सॉल्व कर देते हैं तो यहाँ पे मिलेगा आपका Two minus eight minus six हो जाएगा, six plus twenty twenty six होगा, और ये माइनस वन और ये यहाँ पे आपका नाइनटीन हो गया, ठीक है। तो ए इंटू बी निकल गया। अब हमको क्या निकालना है, बी इंटू ए। तो बी इंटू ए का मतलब कि बी का मल्टीप्लाई ए में करना है, तो बी इंटू ए करना है, इसका मतलब कि बी का जो कॉलम होगा वह ए के रो के इक्वल होना चाहिए। पहले हम चेक कर लेंगे फॉर्म, ठीक है। अगर चेक कर लेंगे, अगर बी का कॉलम ए के रो के इक्वल होगा तभी इसका मल्टीप्लाई डिफाइंड होगा, अदरवाइज डिफाइंड नहीं होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, बी ए निकालते हैं यहाँ पे। तो चलिए बी ए निकालने के लिए सबसे पहले यहाँ पे <clears throat> देखिए बी का कितना कॉलम है, टू। देख लीजिए अपने क्वेश्चन में, किताब कॉपी लेके बैठिए, उसमें देखिए क्वेश्चन में बी मैट्रिक्स जिसका कॉलम कितना है, टू, और ए मैट्रिक्स का भी कॉलम टू ही है, ठीक है। देख लेंगे उसमें, हम देख चुके हैं इसमें। तो बी का कॉलम टू है और ए का, सॉरी ए का रो जो है टू है, तो बी का कॉलम टू और ए का जो रो है वो टू है, तो दोनों बराबर है, क्योंकि आपको बताया है कि बी ए डिफाइंड होने के लिए बी का कॉलम और ए का रो जो है बराबर होना चाहिए। अब यहाँ पे हम लोग क्या निकालेंगे, बी ए। बी ए का मतलब बी का प्रोडक्ट किससे कराएंगे, ए से। तो बी मैट्रिक्स है, देखिए बी का एलिमेंट लिख लिए one one three minus two five हो गया। उसके बाद एक मैट्रिक्स है जिसका एलिमेंट है टू फोर थ्री टू। अब जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका जो है इसमें करेंगे पहले, तो इस रो का, इस रो का जो है इस कॉलम में करेंगे, फर्स्ट कॉलम में। तो सबसे पहले वन का जो है मल्टीप्लाई होगा टू में, वन का मल्टीप्लाई किस में होगा, टू में। तो वन का जब टू में करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वन इंटू टू, फिर थ्री का करेंगे थ्री में, तो थ्री इंटू थ्री, देखिए फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम में कर रहे हैं, हो गया। फिर वन का करेंगे फोर में, तो वन इंटू फोर, फिर बीच में प्लस होता है, three into two, three into two हो गया। तो देखिए फर्स्ट रो का दोनों कॉलम में बारी बारी से हो गया, ठीक है। अब सेकेंड रो का करेंगे तो माइनस टू का करेंगे टू में, तो माइनस टू इंटू टू ये हो गया। फिर माइनस, फिर फाइव का करेंगे थ्री में, तो फाइव इंटू थ्री ये हो गया। उसके बाद फिर माइनस टू का करेंगे फोर में, तो माइनस टू इंटू फोर, फिर फाइव का करेंगे टू में, फाइव इंटू टू। तो इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे रो टू करस्पॉन्डिंग कॉलम। अब देखिए इसको सॉल्व कर देंगे, वन का करेंगे टू में तो टू हो जाएगा, अब प्लस थ्री थ्री या नाइन, देख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद फोर इंटू वन फोर, अब प्लस कितना सिक्स, ये देखिए minus two into two minus four, five three या फिफ्टीन। उसके बाद ये हो जाएगा minus two into four minus eight और फाइव टू या टेन, ये हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर देंगे, जैसे ही सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिलेगा टू और नाइन, टू नाइन इलेवन हो गया, सिक्स और फोर टेन हो गया, ये फिफ्टीन और माइनस फोर कितना हो जाएगा इलेवन हो गया, माइनस एट और टेन कितना हो गया टू।
तो इसका मतलब कि बी ए भी हम लोग निकाल लिए। तो ए बी और बी ए, ए बी का प्रोडक्ट करा दिए, फिर बी ए, तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करते हैं हम लोग। सिंपल क्वेश्चन है, केवल मल्टीप्लाई एडिशन सब्सट्रैक्शन आपको आना चाहिए, इसके क्वेश्चन बहुत आसान होंगे। अब देखिए question number two, question number two है, ध्यान समझेंगे कि कंप्यूट द फॉलोइंग, यानी इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो सॉल्व करना है तो देखिए क्या दिया है, एक मैट्रिक्स है यहाँ पे, एक मैट्रिक्स यहाँ है, बीच में किसका साइन है, प्लस का। तो बीच में अगर प्लस का साइन है तो इसका मतलब इसको ऐड करना है। तो ऐड कैसे करेंगे इसको हम लोग देखें। देखिए यहाँ भी एडिशन का क्वेश्चन है, यहाँ भी एडिशन का क्वेश्चन है, इसको भी ऐड करना है, इसको भी ऐड करना है, मतलब कि ये क्वेश्चन नंबर टू टोटल जो है एडिशन पे जो है निर्भर डिपेंड है। तो एडिशन वाले क्वेश्चन जो है हम लोग कैसे करेंगे, आपको बताए थे कि एडिशन, दो मैट्रिक्स का एडिशन तभी डिफाइंड होगा जब उसका वो जो है कंपेरेबल मैट्रिक्स होगा। इसका मतलब कि दोनों का जो ऑर्डर होगा वो सेम होना चाहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसको ऐड करते हैं चारों क्वेश्चन को। चारों क्वेश्चन को ऐड करने के लिए देखिए यहाँ पे हम ऐड किए हुए हैं, आपको इसको समझाते चलते हैं केवल। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन है कि A plus B, A B minus B A, और इसमें अवयव है ए बी बी और ए, इसको आपको ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए ए का ए में ऐड होगा तो ए प्लस ए हो गया, बी का बी में ऐड होगा तो बी प्लस बी हो गया, माइनस बी का बी में होगा तो माइनस बी प्लस बी होगा, और ए का ए में होगा तो ए प्लस ए होगा। अब इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे तो ए और ए कितना होगा, टू ए, बी और B two B, minus B और प्लस बी कट के कितना जीरो हो जाएगा, ये कट जाएगा, ए प्लस ए कितना होगा टू ए, तो आ गया इसका वैल्यू। अब उसी तरह से question number two, question number two भी ऐड करेंगे। तो देखिए फर्स्ट मैट्रिक्स और सेकंड मैट्रिक्स, दो मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसको ऐड करते हैं करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को। तो देखिए इसका ये ऐड होगा तो A square plus B square अब प्लस टू ए बी दिख रहा है यहाँ पे, तो A square plus B square plus two A B. उसके बाद दूसरा है आपका B square plus C square plus two B C. उसके बाद नेक्स्ट है आपका A square plus C square minus two A C. उसके बाद A square plus B square और उसके बाद माइनस टू ए बी यहाँ पे ऐड हो गया आपका। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सॉल्व जैसे ही करेंगे, देखिए ये एक फार्मूला आपको दिख रहा है, ये जो है आपको एक फार्मूला है A square plus B square plus two A B बराबर होता है ए प्लस बी का whole square, B square plus C square plus two B C, ये होता है बी प्लस सी का होल स्क्वायर, क्योंकि आप जानते हैं कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो इसी फार्मूले पे ये है आपका, और माइनस अगर रहेगा तो यहाँ पे माइनस हो जाता है आपका, ठीक है।
तो यहाँ पे <clears throat> देखिए इसका फार्मूला ये हो गया, B square plus C square plus two B C का फार्मूला बी प्लस सी का होल स्क्वायर। अब देखिए A square plus C square minus two A C का फार्मूला क्या होगा, ए माइनस सी का होल स्क्वायर। अब A square plus B square minus two A B का कितना होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three में दिया हुआ है कि इसको आपको ऐड करना है। यहाँ पे एक ये मैट्रिक्स है, दूसरा मैट्रिक्स ये है। जैसे इसको ऐड करते हैं हम लोग, देखिए करस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम पीछे वाला ही क्वेश्चन है, माइनस वन का ट्वेल्व में कर देंगे तो माइनस वन प्लस ट्वेल्व सीधा सीधा आंसर पे आते हैं, एलेवन हो जाएगा। फोर और सेवन कितना हो जाएगा, एलेवन हो जाएगा। माइनस सिक्स और सिक्स जीरो हो जाएगा आपका। एट और एट सिक्सटीन हो जाएगा। फाइव और जीरो फाइव हो जाएगा। उसके बाद सिक्सटीन और फाइव कितना होगा, ट्वेंटी वन होगा। यह अब हम कैलकुलेशन स्टेप बाय स्टेप आपको कर दिए हैं, हम डायरेक्ट आंसर पे पहुँचते हैं क्योंकि आपको एडिशन अब उम्मीद है कि आ रहा होगा। टू का करेंगे थ्री में तो फाइव होगा, एडिशन करेंगे तो एट और टू कितना होगा, टेन होगा। फाइव और फोर कितना होगा, नाइन होगा। इस तरह से हो गया आपका, ठीक है। नेक्स्ट अब देखिए इसको ऐड करना है question number four. Question number इसका फोर है, साइन कॉस स्क्वायर फिर साइन स्क्वायर फिर साइन स्क्वायर फिर cos square plus sine square cos square cos square sine square. जैसे इसको ऐड करेंगे तो देखिए कॉस स्क्वायर का साइन स्क्वायर में होगा तो cos square plus sine square हो जाएगा। फिर साइन स्क्वायर का कॉस स्क्वायर में होगा sine square plus cos square. फिर साइन स्क्वायर का कॉस स्क्वायर में होगा sine square plus cos square, cos square का साइन स्क्वायर में cos square plus sine square. अब बोलिए cos square plus sine square का value one, sine square plus cos square one, sine square plus cos square का फार्मूला कितना होता है वन, और cos square plus sine square one, क्योंकि अब टेंथ क्लास में पढ़े हैं कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, ठीक है, उसी फार्मूले पे हो गया। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, कंप्यूट द इंडिकेट प्रोडक्ट। अब देखिए एडिशन हो गया, अब हम लोग को प्रोडक्ट निकालना है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कैसे करना है, क्वेश्चन नंबर थ्री ध्यान से समझेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया है कि आपको प्रोडक्ट करना है, गुणा करते हैं हम लोग, ठीक है। आपको प्रोडक्ट जैसे ही आता है क्वेश्चन तो दिमाग में आना चाहिए कि प्रोडक्ट ए और बी अगर हमारे पास दो मैट्रिक्स है तो इसका प्रोडक्ट तभी डिफाइंड होगा, तभी परिभाषित होगा, एग्जिस्ट तभी करेगा जब ए का कॉलम बी के रो के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मल्टीप्लाई।
जब भी मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन या प्रोडक्ट के क्वेश्चन आए तो पहले आप चेक कर लीजिए कि इसका प्रोडक्ट डिफाइंड है कि नहीं है। तो यहाँ हम चेक करके आपको बताते हैं। देखिए अगर इसका और ये दो मैट्रिक्स का प्रोडक्ट निकालना है तो सबसे पहले इसका फर्स्ट का देखिए, फर्स्ट का ऑर्डर है टू बाई टू और इसका भी टू बाई टू है। इसका मतलब कि इसका जो कॉलम है इसके रो के इक्वल है, तो प्रोडक्ट डिफाइंड है। चलिए प्रोडक्ट करते हैं। ये भी क्वेश्चन प्रोडक्ट का ही है। इसमें देखिए, इसमें इस क्वेश्चन में देखा जाए तो थ्री बाई वन का है और ये देखा जाए तो वन बाई थ्री का है। इसका मतलब कि इसका कॉलम इसके रो के इक्वल है, तो इसका प्रोडक्ट डिफाइंड है। इसका मतलब कि इसमें जितने भी क्वेश्चन लगभग दिए हुए हैं सबका प्रोडक्ट डिफाइंड है, ठीक है। तो हम लोग बारी बारी से क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन हम बनाते हैं, फिर आप बाकी क्वेश्चन अपने से आप ट्राई करेंगे, नहीं आएगा तो फिर बताएंगे आगे, ठीक है। इसमें हमारे पास एन सी ई आर टी में छः क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो चलिए फर्स्ट का पहले बारी बारी सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। देखिए तो ये हो जाएगा आपका मैट्रिक्स है, ये मैट्रिक्स आपका दिया हुआ है जिसका मल्टीप्लाई आपको करना है। चलिए इस मैट्रिक्स का हम लोग, इस मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई हम लोग इसमें करते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम क्या बोलें कि रो का करस्पॉन्डिंग कॉलम में मल्टीप्लाई होता है, मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे। तो ए का पहले करेंगे ए में, तो ए हो गया। ए का ए में करेंगे तो ए इंटू ए, फिर बी का करेंगे बी में तो बी इंटू बी हो गया, बीच में प्लस हो गया। फिर देखिए फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम में क्लियर हो गया। उसके बाद इसी फर्स्ट रो का अब सेकेंड कॉलम में करेंगे तो सेकेंड कॉलम में करेंगे तो ए का करेंगे माइनस बी में, तो ए इंटू माइनस बी हो गया। फिर बी का करेंगे ए में तो बी इंटू ए हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट रो का दोनों कॉलम है, फर्स्ट कॉलम सेकेंड कॉलम में हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब सेकेंड रो का जो है इस फर्स्ट में और सेकेंड कॉलम में करेंगे बारी बारी से। तो माइनस बी का ए में करेंगे तो माइनस बी इंटू ए, फिर ए का करेंगे बी में तो ए इंटू बी हो गया। फिर माइनस बी का करेंगे माइनस बी में तो ये हो जाएगा। फिर ए का करेंगे ए में तो ये हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे। जैसे ही सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या मिलेगा, ए का ए में करेंगे तो ए स्क्वायर, बी का बी में करेंगे बी स्क्वायर, बीच में प्लस हो गया। ए माइनस बी कितना हो जाएगा, माइनस ए बी और ये प्लस का ए बी, ये minus B into A minus A B और प्लस ए बी हो गया। ये minus minus plus B square और प्लस ए स्क्वायर ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे इसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। जैसे ही सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमको दिख रहा है कि ये देखिए ये minus A B plus A B cut गया, ये minus A B plus A B cut गया, तो आएगा कितना, A square plus B square, zero हो गया, जीरो हो गया, A square plus B square. तो इस तरह से मल्टीप्लाई हो गया आपका। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग इसका। देखिए क्वेश्चन नंबर।
क्वेश्चन नंबर थ्री का टू है। क्वेश्चन नंबर थ्री का टू में दिया हुआ है, फर्स्ट मैट्रिक्स में दिया है कि एलिमेंट है इसका one two three, one two three और सेकेंड मैट्रिक्स में एलिमेंट है कितना, टू थ्री फोर। तो सबसे पहले इसका ऑर्डर चेक कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट का ऑर्डर है आपका वन, सॉरी वन नहीं, थ्री बाई वन है इसका, और इसका है वन बाई थ्री। तो इसका जो कॉलम है इसके रो के इक्वल है, तो इसका मतलब कि इसका जो मल्टीप्लिकेशन है वो डिफाइंड है, ठीक है। जब मल्टीप्लिकेशन डिफाइंड है तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले ये फर्स्ट रो का इसके तीनों कॉलम में बारी बारी से करके ऐड करते चलेंगे, फिर सेकेंड रो का स्टार्ट करेंगे, फिर थर्ड रो का स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फर्स्ट रो से। तो फर्स्ट रो का सबसे पहले first column, second column, third column में बारी बारी से होगा। तो पहले वन का करेंगे टू में, तो कितना होगा वन इंटू टू। फिर इसी वन का करेंगे थ्री में, तो वन इंटू थ्री। देखिए फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम में यहाँ लिख रहे हैं, अब फर्स्ट रो का थर्ड कॉलम में कर रहे हैं तो यहाँ लिखेंगे यहाँ पे, तो वन का करेंगे, देखिए वन का करेंगे फोर में, तो वन इंटू फोर हो गया, लिख लिया ऐसे। अब हम लोग क्या करेंगे, इसी का, इसी का, इसका तो हो गया, फर्स्ट का फर्स्ट कॉलम में, सेकेंड कॉलम में, थर्ड कॉलम में, बारी बारी से हो गया। अब क्या करेंगे, सेकेंड रो का करेंगे, तो सेकेंड रो का करेंगे फर्स्ट कॉलम में, तो दो का करेंगे, दो का करेंगे दो में, ठीक है। तो टू का टू में करेंगे तो टू इंटू टू, फिर इसी टू का थ्री में करेंगे टू इंटू थ्री, टू का फोर में करेंगे टू इंटू फोर। अब थ्री का करेंगे, थ्री का करेंगे पहले टू में, तो थ्री इंटू टू, थ्री का थ्री में करेंगे थ्री इंटू थ्री, थ्री का करेंगे फोर में थ्री इंटू फोर। अब यहाँ से हम लोग सॉल्व कर देंगे, टू वन जा टू हो जाएगा, टू थ्री वन जा थ्री, फोर वन जा फोर, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो ये आपका मल्टीप्लिकेशन आ गया, ठीक है। तो ये जो मल्टीप्लिकेशन आया वह फर्स्ट मैट्रिक्स का सेकेंड मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करने पर आया। इसका मतलब कि इसका एलिमेंट हो गया two three four, four six eight, six nine और ट्वेल्व। अब देखिए इसी का थर्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिया है कि one two, one minus two, two three, उसके बाद यह है one two three two three one. तो इसका फर्स्ट वाले का ऑर्डर कितना है टू बाई टू, सेकेंड वाले का टू बाई थ्री। तो इसका मतलब कि इसका कॉलम इसके रो के इक्वल है, फर्स्ट का कॉलम सेकेंड के रो के इक्वल है, इसका मतलब मल्टीप्लाई क्या होगा, डिफाइंड होगा। अगर मल्टीप्लाई डिफाइंड होगा तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं। तो पहले वन का देखिए, ये फर्स्ट रो का पहले तीनों कॉलम में बारी बारी से होगा, ठीक है।
तो पहले वन का करेंगे वन में तो one into one, minus two का करेंगे टू में तो माइनस टू इंटू टू, इस तरह से मल्टीप्लाई करते चलेंगे और फिर लास्ट में इसको अरेंज करेंगे, ठीक है। तो आप इसको अपने से कीजिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन है इसमें। <clears throat> देखिए तीन तीन ऑर्डर का है, थ्री बाई थ्री का है, थ्री बाई थ्री का है, तो इसका मल्टीप्लिकेशन डिफाइंड होगा। तो आप मल्टीप्लाई कीजिए। अगर मान लीजिए कि आपको प्रॉब्लम होगा मल्टीप्लाई करने में तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर कमेंट कर दीजिएगा, हम उसको फिर से आपको बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में। <clears throat> तो इस तरह से देखिए ये सब मल्टीप्लाई के क्वेश्चन है, अपने से प्रैक्टिस कीजिए, जो नहीं आएगा उसको बताया जाएगा। अब देखिए question number four, question number four start करते हैं हम लोग। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फोर में दिया है कि इफ़ ए इक्वल टू एक मैट्रिक्स है, बी इक्वल टू मैट्रिक्स है और एक मैट्रिक्स दिया है सी इक्वल टू, तो इफ़ ए इक्वल टू इतना दिया है, बी इक्वल टू इतना, सी इक्वल टू इतना है, then compute A plus B, B minus C and verify that A plus B minus C equal to A plus B minus C. इसका मतलब कि इसमें आपको दो क्वेश्चन दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन ये कि आपको इसका वैल्यू निकालना है दोनों का, और दूसरा क्वेश्चन है वेरीफाई करना है, आपको जांच करना है, ठीक है, कि A plus B minus C जो है इक्वल होगा A plus B minus C के। तो चलिए हम लोग सबसे पहले ए प्लस बी और बी माइनस सी निकालते हैं। आपको पीछे कितना बार निकलवाए भी हैं क्वेश्चन में, ठीक है, तो हम लोग डायरेक्ट ही निकालेंगे अब, ठीक ना, हम लोग डायरेक्ट जो है इसको निकालेंगे, ज़्यादा लेंदी हम लोग नहीं चलेंगे, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्टली जल्दी जल्दी निकालते हैं इसको। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला ए आपको मैट्रिक्स दिया है, बी मैट्रिक्स दिया है। पहला क्वेश्चन है ए प्लस बी निकालना। ए प्लस बी निकालने के लिए आपको ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स के एलिमेंट को, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करना है। फिर सुनिए, ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करना है। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट कैसे, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, ठीक है, इसका इसके साथ, इस तरह से ऐड होता है, मालूम है आपको। तो इस तरह से हम लोग ऐड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग ऐड करना। ए प्लस बी, देखिए ए मैट्रिक्स हो गया, बी मैट्रिक्स हो गया, ऐड कीजिए वन और थ्री कितना होगा, फोर, सीधा सीधा फोर आ गया। टू माइनस वन कितना होगा, वन, माइनस थ्री और टू कितना होगा, माइनस वन, फाइव और फोर कितना होगा, नाइन, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेट किया है। जीरो टू टू हो जाएगा, टू और फाइव ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, सेवन, वन और टू कितना होगा ऐड कीजिएगा तो थ्री, माइनस वन और लड्डू कितना हो जाएगा, माइनस वन, बर्फी हो जाएगा ना जी। उसके बाद वन और थ्री कितना हो जाएगा, फोर। इस तरह से आपका एडिशन होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए बी माइनस सी निकालना है, तो बी माइनस सी का मतलब कि आपको बी मैट्रिक्स में से किस मैट्रिक्स को घटाना है, सी मैट्रिक्स को। तो चलिए बी माइनस सी निकालते हैं हम लोग, ठीक है।
तो बी मैट्रिक्स देखिए आपको यहाँ पे है, सी मैट्रिक्स यहाँ पे है, घटाइए। तो थ्री में से फोर घटेगा, कितना होगा? थ्री माइनस फोर, सबसे पहले सॉरी यहाँ पे ए माइनस बी तो निकल ही गया, सॉरी ए प्लस बी निकल गया, बी माइनस सी निकालना है, ठीक है। अच्छा बी माइनस सी निकालते हैं हम लोग यहाँ पे, चलिए बी माइनस सी निकालेंगे, एक ही बार वेरीफाई ही कर दिया गया है। चलिए बी माइनस सी आपको अलग से निकाल देते हैं और बताते हैं किस तरह से आएगा वैल्यू। तो बी माइनस सी अगर निकालेंगे तो बी का एलिमेंट है आपका three minus one two, three minus one two four two five two zero three. C का एलिमेंट है four one two zero three two one minus two और थ्री। अगर बी माइनस सी हमको करना है तो बी मैट्रिक्स में से सी मैट्रिक्स को माइनस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ देखिए यही सेम चीज़ हम लोग उतारे हैं, बी मैट्रिक्स यहाँ पे दिया हुआ है, सी मैट्रिक्स दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको केवल हम लोगों को उतार दिए यहाँ पे, अब इसको हम लोग सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो जैसे हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए एलिमेंट क्या आएगा, यहाँ पे आपको लिख देते हैं, यहाँ पे ऐसे देखिएगा तो लिखा हुआ है, ठीक है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम इसी में एक ही में बना दिए हैं। तो सबसे पहले हम लोग <clears throat> आपको यहाँ पे दिखा देते हैं कि बी माइनस सी कैसे आएगा। तो थ्री में से फोर घटेगा कितना होगा, माइनस वन। उसके बाद माइनस वन में से वन घटेगा कितना होगा, माइनस टू। देखिए प्लस टू में से माइनस टू घटेगा तो कितना होगा, जीरो हो जाएगा, plus two minus two zero हो जाएगा। फोर में से जीरो घटेगा तो फोर हो जाएगा। टू में से थ्री घटेगा माइनस वन होगा। फाइव में से टू घटेगा थ्री हो जाएगा। उसके बाद टू में से टू में से जीरो वन घटेगा तो वन हो जाएगा। जीरो में से माइनस टू घटेगा तो माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा। और उसके बाद थ्री में से थ्री घटेगा तो जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से आपको बी माइनस सी आप कैलकुलेट कर लेंगे और अपने कॉपी में लिख लेंगे, ये आपका जीरो है, ठीक है। तो ये बी माइनस सी निकल गया। अब देखिए बी माइनस सी निकल गया तो हमको ए प्लस बी और बी माइनस सी दो चीज़ क्लियर हो गया। अब देखिए इसमें वेरीफाई करना क्या है, वेरीफाई आपको ये करना है कि इसमें ए प्लस बी, देखिए A plus B minus C और A plus B minus C दोनों इक्वल होना चाहिए। तो अभी आपको पीछे में बी माइनस सी भी निकाल लिए हम और ए प्लस बी भी निकाल लिए। अब इसी को हेल्प ले, इसी से हेल्प लेकर के हम लोग ये निकाल देते हैं टोटल। तो बी माइनस सी निकला हुआ है, इसमें ए जोड़ देंगे तो एल एच एस निकल जाएगा और ए प्लस बी आपको एक जगह निकला हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें से सी घटा देंगे तो A plus B minus C निकल जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि A plus B minus C निकालते हैं। तो A plus B minus C देखिए यहाँ पे निकालते हैं हम लोग। तो A plus B minus C, तो ए का एलिमेंट, ए का एलिमेंट यहाँ पे है, बी माइनस सी अभी निकाले थे यहाँ पे। देखिए यहाँ पे टोटल ये वैल्यू जो है, टोटल जो है बी माइनस सी का, ये टोटल वैल्यू किसका है, बी माइनस सी का, ये किसका वैल्यू है, ए का। तो यहाँ इसको हम लोग अब सॉल्व कर देते हैं। तो देखिए ए का वैल्यू हो गया, बी माइनस सी हो गया, तो दोनों को ऐड कीजिएगा, तो ऐड कीजिएगा तो वन और माइनस वन कितना होगा, जीरो, सीधा सीधा यहाँ आते हैं। उसके बाद टू और माइनस टू कितना होगा, जीरो हो गया। माइनस थ्री और जीरो कितना होगा, माइनस थ्री होगा। उसके बाद फाइव और फोर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। जीरो और माइनस वन कितना होगा, माइनस वन होगा। टू और थ्री कितना होगा, फाइव होगा। वन और वन कितना होगा, टू होगा। माइनस वन और टू कितना होगा, वन होगा। टू और जीरो, वन और जीरो कितना होगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया आपका A plus B minus C. जब A plus B minus C निकल गया तो अब हम क्या करेंगे, ए प्लस बी अब माइनस सी निकालेंगे। तो ए प्लस बी आपको पीछे निकलवाए थे, इतना वैल्यू आया है ये ए प्लस बी का, ठीक है। अब जब ए प्लस बी निकल गया तो इसमें से हम क्या करेंगे, सी वाला एलिमेंट को माइनस करेंगे, ये सी का वैल्यू है, ठीक है। तो ये A plus B minus C हम लोग निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पे ए प्लस बी का वैल्यू इतना ऊपर में निकाले हैं, देख लीजिएगा, और यहाँ पे सी का वैल्यू रख दिए। अब इसको सॉल्व कर देंगे। तो देखिए फोर में से फोर कितना होगा, जीरो, वन में से वन, वन में से वन घटेगा कितना, लड्डू हो गया। माइनस वन में से टू घटेगा कितना होगा, माइनस थ्री होगा। उसके बाद नाइन में से जीरो घटेगा कितना होगा, नाइन होगा। टू में से थ्री घटेगा माइनस वन, सेवन में से टू घटेगा फाइव, थ्री में से वन घटेगा आपका टू, माइनस वन में से माइनस टू घटेगा प्लस वन, उसके बाद फोर में से थ्री घटेगा आपका वन। तो ये आपका हो गया A, A plus B minus C. तो यहाँ पे देखा जाए तो A plus B minus C, A plus B minus C का जो वैल्यू आया वही ये वाला आया, ठीक है। और उसके बाद A plus B minus C का जो वैल्यू आया ये वाला आ गया। तो दोनों का वैल्यू देखा जाए तो बराबर है। देखिए दोनों का जो value L H S R H S क्या हो गया, सेम हो गया। इसका मतलब कि यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट है वो क्या हो गया, वेरीफाई हो गया। तो hence we have verified that A plus B minus C equal to A plus B minus C. तो क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि if A equal to, A equal to दिया है two by three, A equal to दिया है आपको क्वेश्चन में two by three, one, five by three, और यहाँ पे जो भी है आपको दिया हुआ है बी मैट्रिक्स दिया हुआ है। तो आपको कंप्यूट करना है कि three A minus five B, three A minus five B का मतलब कि पहले आपको क्या करना है, ए मैट्रिक्स में थ्री का मल्टीप्लाई करके और फिर माइनस, फिर पाँच में क्या कर, सॉरी बी मैट्रिक्स में किसका मल्टीप्लाई, फाइव का। इसका मतलब कि three A minus five B का मतलब आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि ए मैट्रिक्स में थ्री का मल्टीप्लाई कर लीजिए और बी मैट्रिक्स में फाइव का मल्टीप्लाई कीजिए, और फिर इसमें से थ्री ए में से क्या कीजिए, फाइव बी को क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहले three A minus five B निकालते हैं अब धीरे धीरे।
तो देखिए three A minus five B निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए थ्री हो गया, थ्री यहाँ पे देखेंगे आप, थ्री यहाँ पे है, थ्री यहाँ लिख लिए। ए, ए का मैट्रिक्स, ए मैट्रिक्स यहाँ पे आपको दिया हुआ है टोटल, ये टोटल जो है ए मैट्रिक्स है, ठीक है। तो ए मैट्रिक्स है तो थ्री ए हो गया, फिर माइनस फाइव बी, बी के जगह पे ये मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है, two by two by five, three by five, one, one by five, two by five, four by five, seven by five, six by five, two by five, ठीक है। तो ये three A minus five B आपको दे दिया है। अब इसको आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इस थ्री का, इस थ्री का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे बारी बारी से। तो देखिए यहाँ थ्री का मल्टीप्लाई अगर टू बाई थ्री में कीजिएगा तो थ्री थ्री कट जाएगा, तो कितना बचेगा, टू। देखिए टू बचा है। फिर थ्री का मल्टीप्लाई वन में कीजिएगा, वन में तो कितना आएगा, थ्री। फिर थ्री का मल्टीप्लाई फाइव बाई थ्री में कीजिएगा तो थ्री थ्री कट जाएगा, तो कितना बचेगा, फाइव। फिर वही काम आपको यहाँ एक और बता देते हैं, five by three into three कीजिएगा थ्री थ्री कटेगा, फाइव बचेगा, वही लिखा हुआ है यहाँ पे। उसके बाद देखिए थ्री का वन बाई थ्री में करेंगे तो वन हो जाएगा, थ्री का टू बाई थ्री में करेंगे तो आपको थ्री थ्री कैंसिल आउट होगा तो टू बचेगा। इस तरह से आप थ्री का मल्टीप्लाई करके ये सब एलिमेंट देख सकते हैं, ठीक है। फिर माइनस फाइव, फाइव का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो two by five into five कितना हो जाएगा, five, two by five into five जैसे ही करेंगे तो ये जैसे ही क्रॉस होगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, टू, तो ये टू हो गया आपका। फाइव का थ्री बाई फाइव में करेंगे तो फाइव फाइव कटेगा तो थ्री होगा। माइन फाइव का वन में करेंगे तो ये फाइव हो जाएगा। फाइव का वन बाई फाइव में तो फाइव फाइव कटेगा वन हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं सब में मल्टीप्लाई हो गया है। मल्टीप्लाई करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको हम लोग माइनस करेंगे, ठीक है। तब टू का टू में माइनस होगा, टू का टू में जैसे ही माइनस होगा तो ये कितना आ जाएगा, जीरो। थ्री का थ्री में आएगा तो ये जीरो, फाइव का फाइव में आएगा तो लड्डू हो गया, वन का वन में आएगा तो ये भी लड्डू हो गया, ये सब लड्डू आ रहा है, ठीक है। तो टू का टू में, फोर का फोर में सब जीरो जीरो आ रहा है। इसका मतलब कि ये three A minus five B कैसा मैट्रिक्स है, जीरो मैट्रिक्स है, ठीक है, जीरो मैट्रिक्स शून्य आव्यूह है। तो याद रखेंगे three A minus five B कैसा आव्यूह आएगा, यहाँ पे शून्य आव्यूह आएगा, जीरो मैट्रिक्स आएगा। चलिए question number six, question number six हम लोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स सिंप्लीफाई करना है, सरल करना है, ठीक है। कि cos theta, cos theta into, into है, देखिए इंटू है, cos theta into, cos theta into में दिया है, मैट्रिक्स में दिया है, cos theta sine theta minus sine theta cos theta plus sine theta into sine theta minus cos theta cos theta sine theta. तो इसको आपको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो सिंप्लीफाई करने के लिए सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, देखिए क्वेश्चन में क्या दिया कि कॉस का इंटू दिया है इसमें, ठीक है, <clears throat> तो कॉस का पहले मल्टीप्लाई इसमें कर लेंगे, कॉस का यहाँ कर लेंगे सबके एलिमेंट में, मतलब पहला वाला जो भी मैट्रिक्स है उसमें टोटल में कॉस का पहले मल्टीप्लाई कर लेंगे, फिर दूसरे मैट्रिक्स में साइन का मल्टीप्लाई कर देंगे सभी एलिमेंट में, और मल्टीप्लाई करने के बाद तब इसको बीच में क्या दिया है, एडिशन, <clears throat> बीच में एडिशन का साइन दिया है तो इसको फिर ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करना। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं पहले कॉस का। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन को सेम यहाँ पे उतार लिए हैं आपको, यहाँ पे देख सकते हैं आप, इस क्वेश्चन को यहाँ पे उतार लिया गया है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इसमें हम लोग। <clears throat> चलिए कॉस का पहले मल्टीप्लाई किसमें होगा, कॉस में, तो कॉस स्क्वायर थीटा, कॉस का साइन में तो cos theta into sine theta, cos का माइनस साइन में तो minus sine theta into cos theta, फिर कॉस का होगा कॉस में, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए फिर इसमें करेंगे साइन का साइन में तो साइन स्क्वायर थीटा, पहले तो मल्टीप्लाई करेंगे सब में, साइन का माइनस कॉस में तो minus sine into cos theta, sine का कॉस में तो sine theta into cos theta, sine का साइन में साइन स्क्वायर थीटा। अब जो भी मैट्रिक्स आया अब इसको ऐड करेंगे, ठीक है। तो ऐड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि इसको ऐड करने के लिए यहाँ पे देखिए कॉस स्क्वायर का पहले साइन स्क्वायर में ऐड होगा, तो cos square plus sine square, cos theta sine theta, देखिए कॉस थीटा साइन थीटा, अब माइनस है तो माइनस हो गया, साइन थीटा कॉस थीटा ये हो गया। उसके बाद इसको इसमें ऐड करेंगे तो minus sine theta cos theta plus sine theta cos theta हो गया। उसके बाद कॉस स्क्वायर थीटा, ये साइन स्क्वायर थीटा, तो cos square theta plus sine square theta. अब देखिए जब सबको ऐड कर दिए तब इसको सॉल्व करेंगे। देखिए cos theta plus sine theta, ये प्लस में और ये माइनस में कट गया, ये माइनस में और ये प्लस में कट गया। तो कटाने के बाद हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, देखिए ये वाला जो cos square plus sine square है इसका वैल्यू कितना हो जाएगा वन, क्योंकि cos square theta plus sine square theta one होता है। फिर ये हो जाएगा आपका जीरो कट जाएगा तो ये भी जीरो हो गया टोटल, ये cos square theta plus sine square theta one हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपका वैल्यू आ गया one zero zero one, one zero zero one. कैसा मैट्रिक्स है, यूनिट मैट्रिक्स है या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ठीक है। इसी को हम लोग शॉर्ट में आई टू भी लिख सकते हैं ना। आई टू का मतलब होता है कि identity matrix of order two, इसका मतलब कि टू ऑर्डर का आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, इकाई आव्यूह है। चलिए next question number seven. Question number seven है, देखिए सेवन में दो क्वेश्चन है। सेवन में दिया है कि find x and y, find किसका वैल्यू निकालना है, एक्स वाई का। If x plus y equal to, देखिए मैट्रिक्स फॉर्म में दिया है, x plus y equal to इतना है और x minus y equal to इतना दिया हुआ है, ठीक है। ये जैसे आप टेंथ क्लास में equation two variable linear equation solve करते हैं उस तरह से सॉल्व करेंगे। जैसे आपको याद होगा कि आपको ऐसा क्वेश्चन मिलता था कि सर एक्स प्लस वाई बराबर टू, और x minus x plus y बराबर आठ। ऐसा क्वेश्चन मिला था आपको टेंथ क्लास में, तो इसको आसानी से सॉल्व करते थे। इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या करते थे कि किसी एक को, एक्स और वाई को यहाँ से एलिमिनेट करते थे, कटाते थे। तो कटाने के लिए आप क्या करें या हटाने के लिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ माइनस है या प्लस है, दोनों सेम है, तो इसको इसको जोड़ देंगे तो वाई वाई कट जाएगा, तो एक्स और एक्स कितना हो जाएगा टू एक्स, और टू एक्स इक्वल टू कितना, टू और एट कितना हो जाएगा टेन, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाता था फाइव आ जाता था। अब एक्स का वैल्यू किसी में रख देंगे, <clears throat> एक्स का वैल्यू किसी भी समीकरण में रख देंगे, किसी भी इक्वेशन में, तो वाई निकल जाता था। वही सेम काम, वही सेम पैटर्न यहाँ भी मैट्रिक्स में भी आपको करते चलना है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है x plus y equal to, equal to में जो भी इधर कांस्टेंट आता था दो आठ, उसके बदले मैट्रिक्स दिया है, तो मैट्रिक्स के तरीके से इसको जोड़ घटाव करेंगे, गुणा भाग करेंगे, ठीक है। तो x plus y equal to दिया है सेवन जीरो टू फाइव, ठीक है, और x minus y equal to दिया है थ्री जीरो जीरो थ्री। आपको दो इक्वेशन दिया हुआ है, तो आपको x और y निकालना है। तो बोलिए अगर x और y निकालना होगा तो हमको x अगर निकालना है पहले, तो देखिए y प्लस में है और y माइनस में है, तो अगर दोनों इक्वेशन को, अगर इसको फर्स्ट इक्वेशन और इसको सेकेंड इक्वेशन मान लें, तो जिस दिन दोनों को जोड़ देंगे आपस में तो ये y और y कट जाएगा, तो x और x टू एक्स हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, इसको इसको जोड़ देंगे, वहाँ से x की वैल्यू निकल जाएगी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, इसको बनाते हैं हम लोग। इसमें दो क्वेश्चन है, इसमें एक क्वेश्चन ये है और एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन इसके हैं, पहले एक एक क्वेश्चन बारी बारी से बनाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन का फर्स्ट, सेवन का फर्स्ट है <clears throat> कि x प्लस वाई, देखिए x plus y equal to दिया था कि सेवन जीरो टू फाइव है, इसको इक्वेशन नंबर वन कर लिए, ठीक है, इसको इक्वेशन नंबर वन। अब इसको equation number x minus y equal to कितना, three zero zero three, equation number two हो गया। जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो हम क्या बोलें, ऐड कर देंगे, तो y प्लस में y माइनस में ऐड कर दीजिए तो y y कट जाएगा। तो adding equation number one and equation number two, तो जैसे ही ऐड करेंगे तो देखिए y प्लस में y माइनस में कट जाएगा, तो x और x कितना हो जाएगा टू एक्स, और इसको भी इधर ऐड करेंगे। अब इसको ऐड करने का मतलब क्या, देखिए ये मैट्रिक्स में है, ये भी मैट्रिक्स में है, तो ये, ये फर्स्ट मैट्रिक्स यहाँ लिख लिए, फिर ऐड होता है, एडिशन करना है तो बीच में प्लस का साइन है, फिर इसको मैट्रिक्स को लिख लिया, ऐड कर दिए राइट साइड में। तो टू एक्स इक्वल टू कितना हो गया, first matrix seven zero two five plus three zero zero three. अब इसको ऐड कीजिएगा तो कितना होगा, सेवन में थ्री, सेवन थ्री कितना होगा टेन, जीरो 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 हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं जीरो प्लस जीरो, फिर टू जीरो कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, और फाइव थ्री कितना हो जाएगा एट हो जाएगा। इसका मतलब कि ये आपको आ गया कि two x equal to, two x equal to आ गया टेन।
ज़ीरो टू एट, ये आ गया आपका, ठीक है। तो x equal to कितना होगा, टू इधर x के क्या है मल्टीप्लाई में है, तो इधर जाएगा तो क्या होगा डिवाइड में। डिवाइड का मतलब कि ये जिस दिन यहाँ से टू हटेगा तो ये हो जाएगा वन बाई टू, डिवाइड में हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे है आपका, तो x equal to कितना हो जाएगा वन बाई टू। तो टू से जैसे ही देखिए वन बाई टू का समय मल्टीप्लाई करेंगे तो वन बाई टू का वन बाई टू का जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, ठीक है, तो क्या मिलेगा, तो वन बाई टू का जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे टेन में तो फाइव हो जाएगा, और यहाँ पे टू का करेंगे वन बाई टू का जीरो में तो जीरो हो जाएगा, ये वन बाई टू का टू में करेंगे तो कट के वन हो जाएगा, वन बाई टू का फोर में करेंगे तो टू हो जाएगा। इसका मतलब कि जो x की वैल्यू मिलेगी वो फाइव जीरो वन और फोर मिलेगा, five zero one four x की वैल्यू निकल निकल गई। अब x की वैल्यू अगर निकल गया तो x का वैल्यू किसी भी इक्वेशन में फर्स्ट इक्वेशन या सेकेंड इक्वेशन में रख देंगे तो y का वैल्यू निकल जाएगा। तो चलिए x का वैल्यू किस में रखेंगे, फर्स्ट इक्वेशन में मान लीजिए रखते हैं हम लोग, ठीक है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में x की वैल्यू रखते हैं। तो जैसे x की वैल्यू रखिएगा तो x के जगह पे क्या, देखिए x का वैल्यू आपको क्या आया है five zero five zero one four, तो x की जगह पे देखिए रख दिए फाइव जीरो वन फोर रख दिए, फिर प्लस में क्या है y, y हो गया, इक्वल टू कितना दिया इक्वेशन में सेवन जीरो टू फाइव दिया हुआ है। अब क्या करेंगे, देखिए ये x की वैल्यू आई है तो ये value plus y equal to इतना, अब y निकालना है तो ये इधर प्लस में इधर जाएगा तो क्या होगा माइनस में, तो इसको नीचे ले आएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका सॉल्यूशन, तो y equal to कितना होगा, ये इधर जाएगा तो क्या होगा माइनस में, तो इधर गया तो देखिए माइनस हो गया, ठीक है, माइनस का साइन। अब घटा देंगे, सात में से पाँच घटेगा कितना, सात में से पाँच घटेगा दो, उसके बाद क्या करेंगे जीरो में से जीरो घटेगा जीरो, ठीक है, टू में से वन घटेगा, देखिए टू में से वन यहाँ घटाए हैं वन, और फाइव में से फोर घटेगा वन, इसका मतलब कि y का वैल्यू ये आपका आ गया, ठीक है। Y का वैल्यू कितना है टू जीरो वन वन, और x का वैल्यू कितना आया था फाइव जीरो वन फोर, तो आपको x और y दोनों मैट्रिक्स निकल गया, ठीक है। तो x का वैल्यू आपको, x का वैल्यू यहाँ मिल गया, ठीक है, और y का वैल्यू आपको यहाँ मिल गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकल गया। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या है, सेकेंड क्वेश्चन है टू एक्स। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन है कि two x plus three y, two x plus three y equal to यहाँ पे दिया है टू थ्री फोर जीरो, ठीक है, ये आपको दिया हुआ है। और अगला इक्वेशन दिया है three x plus two y equal to two minus two minus one और फाइव, ये दिया हुआ है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अब देखिए ये भी सेम वही टेंथ क्लास का इक्वेशन है, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ देखिए इसमें थ्री है इसमें टू है, तो दोनों को इक्वल, दोनों प्लस में है, तो ऐसे माइनस करेंगे तो चाहे ऐड करेंगे तो ये तो कटेगा नहीं। तो सबसे पहले इक्वल कर लेते हैं। इक्वल करने के लिए क्या करेंगे कि इस इक्वेशन में इस इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए अगर वाई को कटाना है तो, और इसमें जो है थ्री का कर दीजिए मल्टीप्लाई, और करने के बाद माइनस कर दीजिए। थ्री में से क्या कर दीजिए, फोर इक्वेशन को क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। तो इसमें इस इक्वेशन में ऊपर वाले इक्वेशन में टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसमें थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो बराबर हो जाएगा और ये कट जाएगा घटाने पर। और घटाने पर जैसे ही कटेगा, तीन इक्वेशन में से चार इक्वेशन को घटाइएगा तो कट जाएगा, और कट जाएगा तो वहाँ से एक्स की वैल्यू निकलेगा वाई के कटते ही, और एक्स निकलेगा तो एक्स का वैल्यू निकालने के बाद किसी भी इक्वेशन में आप रख दीजिएगा तो फिर वाई का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप अपने से बनाइएगा, इस क्वेश्चन को आप अपने से कीजिएगा, ठीक है। और इस क्वेश्चन को अपने से बना के क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कौन था ये, क्वेश्चन नंबर है सेवन, सेवन का फर्स्ट आपको बता दिए, क्वेश्चन नंबर सेवन का सेकेंड आप अपने से ट्राई करके लाएंगे, ठीक है। और ट्राई करके अपने से देख लेंगे बन रहा है कि नहीं बनेगा, फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपको बना करके व्हाट्सअप या अगले वीडियो में आपको बता देंगे, ठीक है। तो आज बस क्वेश्चन नंबर सेवन तक ही, नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन के आगे एट से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और उसमें क्वेश्चन नंबर एट नाइन आप अपने से भी ट्राई कीजिएगा, नहीं आएगा तो बताएंगे इसे अगले वीडियो में। तो क्वेश्चन नंबर एट से हम लोग नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। तो आज हम लोग थ्री पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर वन से, क्वेश्चन नंबर वन से कहाँ तक देख लिए, one two seven, one two seven complete हो गया। अब सेवन के आगे हम लोग नेक्स्ट देखेंगे। आपको जो भी चीज़ नहीं समझ में आ रहा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, ताकि हमको पता चले कि जो भी चीज़ हम प्रोवाइड कर रहे हैं आपको, आपको उससे बेनिफिट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो इसलिए कमेंट करना आपको ज़रूरी है। कमेंट ज़रूर कीजिए कि सर क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं, और कि इसमें क्या इम्प्रूवमेंट हो सकती है। तो ये सब चीज़ें आप बताएंगे तभी हमको मालूम चल पाएगा। हम अपने तरह से अभी तो हम लॉकडाउन में घर पे हैं और इसमें जो भी चीज़ें हमसे हो पा रही है हम कर रहे हैं, ठीक है, आप लोगों के लिए। चलिए thank you.